तेजस्वी यादव के विधायक की मुश्किलें बढ़ी। तेजस्वी यादव के विधायक पर आफत का पहाड़ गिर गया। कोर्ट ने जारी किया है गैर जमानती वारंट। जी हाँ, राजद विधायक बच्चा पांडे बड़े पचड़े में पड़ गए। राजद विधायक बच्चा पांडे की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। दरअसल राजद विधायक के खिलाफ उत्तराखंड के चंपावत जिला के सीनियर सिविल जज ने गैर जमानती वारंट जारी किया है। उन्हें इस मामले में कोर्ट की तरफ से पिछले कई दफा कोर्ट में हाजिर होने का आदेश दिया गया था। यह पूरा मामला चेक बाउंस से जुड़ा हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार उत्तराखंड के चंपावत जिला के सीनियर सिविल जज ने राजद विधायक बच्चा पांडे के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने का आदेश दिया है। बच्चा पांडे के बंध पत्र को निरस्त करते हुए गैर जमानती अधिपत्र जारी करने का भी आदेश दिया गया है। कोर्ट ने चंपावत जिला के पुलिस अधीक्षक को यह आदेश जारी किया है। बताया जा रहा है कि राजद विधायक पिछली कई तारीखों से वह न्यायालय में उपस्थित नहीं हो रहे थे। इनके ऊपर उत्तराखंड के चंपावत जिला के थाना प्राथमिकी दर्ज कराई थी। इसमें धन सिंह ने राजद विधायक ने एक मामले में डील की थी, जिसमें चेक के माध्यम से पैसों की लेन देन की गई थी। अब यह चेक बाउंस हो गया है तो फिर धन सिंह ने शिकायत दर्ज कराई है, जिसके बाद यह मामला कोर्ट पहुंचा तो इस मामले में सुनवाई करते हुए अब यह आदेश जारी किया गया है। इधर इस मामले में जब बच्चा पांडे के भाई ने बताया कि यह कंपनी हमारे भाई यानी बच्चा पांडे के नाम पर नहीं है और जो जो वारंट जारी किया गया है वह भी हमारे भाई के नाम पर नहीं जारी हुआ है, बल्कि यह कोई और बच्चा पांडे है जिसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं मिली है। फिलहाल इस रिपोर्ट पे इतना ही, धन्यवाद।